चलिए आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ मैथ्स का चैप्टर इंटीग्रल्स का एक्सरसाइज 7.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। क्वेश्चन में हमने इंटीग्रेट करना है sine square of two x plus five का विद रिस्पेक्ट टू एक्स, इसलिए यहाँ पर dx लिखा हुआ है। तो हमने इस फंक्शन का इंटीग्रेशन करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है। अब देखिए हमारा जो ये फंक्शन है ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, ठीक है, हम इसको डायरेक्टली इंटीग्रेट नहीं कर सकते। तो हम यहाँ पर कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले को अप्लाई करके इसको पहले सिंपलर फॉर्म पे लाएंगे, फिर उसके बाद में हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे, ठीक है। अब आपने याद रखना है, अगर हमारे पास में होता है साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है, अगर हमारे पास में होता है sine square x, two x plus five नहीं, अभी हम बोल रहे हैं कि हम अगर हमारे पास में है साइन स्क्वायर एक्स तो हम उसको लिखते हैं, आपने याद रखना है जब भी हमको इंटीग्रेट करना हो साइन स्क्वायर एक्स का तो हम उसको लिखेंगे one minus cos two x upon two, ठीक है, फिर ये सिंपलर फॉर्म में आ जाएगा तब इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। तो इस फॉर्मूले से हमारा sine square two x plus five हो जाएगा one minus cos two x, x की जगह पर आएगा two x plus five upon two. तो आपने याद रखना है कि जब भी हमारे पास में हो integration of sine square x तो हमने साइन स्क्वायर एक्स को लिखना है one minus cos two x by two. इस फॉर्मूले से हमारा sine square two x plus five हो जाएगा one minus cos two x of two x plus five upon two, ठीक है। अब यहां पर dx है तो dx भी लिख लेंगे, है ना। तो हमने फॉर्मूला लगा करके इसको जो है ये लिख लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर में टू है, ठीक है, डिनोमिनेटर में टू है, कांस्टेंट है, इसे हम बाहर निकाल सकते हैं, तो चलिए इसको बाहर निकाल लेते हैं। नीचे यहाँ पर टू है तो बाहर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू। फिर हमने इंटीग्रेशन करना होगा वन माइनस कॉस। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में है twice of two x plus five, हम टू से ना भीतर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा टू टू जा फोर एक्स प्लस टू फाइव जा टेन, ठीक है। तो अब हमने इसका इंटीग्रेशन करना है एंड जो इंटीग्रेशन करना है वो विद रिस्पेक्ट टू एक्स करना है, इसलिए यहां पर dx है ना। अब देखिए आपने याद रखना है कि integration of one with respect to x होता है, integration of one with respect to x होता है x, ठीक है। तो याद रखना है integration of one with respect to x होता है x।
अब यहाँ पर है माइनस, लगाएँगे माइनस। अब हमने इसका इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। हमने इस, हमने इसका इंटीग्रेशन तो कर लिया, अब हमने इसका इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो हमारे पास में है वो है cos of four x plus ten, and यहाँ पर ना हमारे पास में फंक्शन के भीतर फंक्शन है, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है cos, and यहाँ पर एल्जेब्रिक फंक्शन है फोर एक्स प्लस टेन। तो यहाँ पर हमारे पास में फंक्शन के भीतर फंक्शन है, एंड जब भी फंक्शन के भीतर फंक्शन होता है तो हम इंटीग्रेशन चेन रूल से करते हैं। चेन रूल में हम पहले भीतर वाले फंक्शन को x सपोज कर लेते हैं एंड बाहर वाले फंक्शन का इंटीग्रेशन कर लेते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में हम भीतर वाले फंक्शन का डिफरेंशिएशन करते हैं एंड उसको डिनोमिनेटर में लिखते हैं, डिवाइड में लिखते हैं, ठीक है। तो यही हम यहां पर करेंगे, ठीक है। तो पहले हम फोर एक्स प्लस टेन को, ये जो है इसको x मान लेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा cos x। Cos x का इंटीग्रेशन होता है sin x, ठीक है। Cos x का इंटीग्रेशन होता है sin x, लेकिन ये x नहीं है, ये तो फोर एक्स प्लस टेन है, इसे हमने x माना है, लेकिन ये फोर एक्स प्लस टेन है, तो यहां पर भी आएगा फोर एक्स प्लस टेन। तो देखिए हमने भीतर वाले फंक्शन को x सपोज करके बाहर वाले फंक्शन का यहां पर इंटीग्रेशन कर लिया। अब हम भीतर वाले फंक्शन का डिफरेंशिएशन करेंगे एंड उसको डिवाइड में लिखेंगे, ठीक है, डिनोमिनेटर में लिखेंगे। तो देखिए फोर एक्स का डिफरेंशिएशन होता है फोर, तो यहां पर आएगा फोर, फिर प्लस, फिर टेन है, टेन का डिफरेंशिएशन होता है जीरो, क्योंकि ये कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है, तो इसका कॉन्स-, तो इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा, तो जीरो को आगे लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इसका differentiation four x plus ten का डिफरेंशिएशन यहां पर हो गया फोर, ठीक है। तो देखिए हमारे इस पूरे फंक्शन का इंटीग्रेशन अब हो चुका है। अब क्योंकि हमने पूरा इंटीग्रेशन कर लिया तो यहां पर हम लगा लेंगे सी, कॉफिशिएंट ऑफ इंटीग्रेशन को यहां पर लगा लेंगे। जब भी इंटीग्रेशन कंप्लीट हो जाता है तो हम सी यहां पर लगा लेते हैं, कॉफिशिएंट ऑफ इंटीग्रेशन को लास्ट में लगा लेते हैं, ठीक है। अब आगे सॉल्व करते हैं। अब देखिए हाफ से x को इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा x बाई टू, फिर हम हाफ से इसको इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा वन से इसको इंटू करने पर आएगा sine four x plus ten upon में फोर है, टू से फोर को इंटू करेंगे तो आएगा एट, आगे है प्लस में सी। तो ये आ गया हमारे पास में इस फंक्शन का इंटीग्रेशन। तो ये आ गया हमारे पास में क्वेश्चन फर्स्ट का फाइनल आंसर।